हेलो नमस्ते गाइस, तो कैसे हो आप लोग। आज मैं आपको बताऊंगी कि ये आने वाला महीना कन्या राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा, तो गौर से बने रहिएगा। अगर ये आने वाला महीना में आप कन्या राशि वाले जातकों के करियर की बात करें तो वो आने वाला महीना कन्या राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। जातक को नौकरी धंधे में बहुत ही सफलता मिल सकती है। जो जातक नौकरी कर रहे हैं उनके करियर में उनकी किस्मत चमकती हुई नजर आ सकती है और उनकी किस्मत उनका संपूर्ण सहयोग देती हुई नजर आ सकती है, जिसकी मदद से उनके कार्यक्षेत्र में बढ़ोतरी हो सकती है। साथ ही में उनको नई नौकरी भी मिल सकती है। और जो जातक कब कई टाइम से नौकरी की तलाश कर रहे थे उनको बहुत ही अच्छी और उम्दा नौकरी मिलने की संभावना रहेगी और वो बहुत ही अच्छे संगठनों संगठनों के साथ जुड़ सकते हैं। और जो जातक कई टाइम से ट्रांसफ़र का सोच रहे थे उनका ट्रांसफ़र भी हो सकता है, कहीं अच्छी जगह उनका ट्रांसफ़र भी हो सकता है। लेकिन उनको अपने सहकर्मियों से संबंध बनाए रखना है और उनसे अच्छी बातचीत रखनी है, तभी ये पॉसिबल हो पाएगा। जो जातक व्यापार से जुड़े हैं, व्यापार धंधे से जुड़े हैं, उनके लिए भी ये समय बहुत ही अनुकूल माना जा सकता है। उनके व्यापार में भी बढ़ोतरी होने की संभावना रहेगी और उनको आर्थिक लाभ हो सकता है। और जाति में जाति में भाग्य उनका संपूर्ण सहयोग देता हुआ नजर आ सकता है। और जो जातक अपने व्यापार में बढ़ोतरी करना चाहते हैं, धंधे में बढ़ोतरी करना चाहते हैं, उनको भी सफलता मिलने की संभावना रहेगी। अगर आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो ये महीना जातक के लिए अच्छा रहने वाला है। जो जातक सट्टे सट्टे से जुड़े हैं, शेयर बाजार से जुड़े हैं, उनके लिए ये महीना बहुत ही उचित रहने वाला है। आपको बहुत ही धन लाभ हो सकता है। अगर लालच में आ जाएंगे तो आपको आगे जाकर बड़ा नुकसान भी सहन करना पड़ सकता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपको लालच में नहीं आना है और जोश में होश नहीं खोना है, वरना आपको बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए आपको शांति से और सूझबूझ से काम लेना पड़ सकता है, वरना आप बड़ी मुसीबत में भी फंस सकते हो। वैसे देखा जाए तो आपका समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है और आपको अच्छे से धन लाभ होता हुआ नजर आ सकता है। अगर कन्या राशि के स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो ये माह मिला जुला रहने की संभावना रहेगी। इस माह दरमियान कन्या राशि वाले जातकों की तबीयत मिश्र फलदायी रहेगी, यानी कि जो लोगों की तबीयत पहले से खराब है उनको ज़्यादा परेशानी हो सकती है और उनकी तकलीफ बढ़ने की संभावना रहेगी। इसी वजह से जातक को अपनी सेहत का संपूर्ण ख्याल रखना पड़ सकता है और साथ ही में अपने खान पान का ख्याल रखना पड़ सकता है, वरना परेशानी बढ़ सकती है। और अगर आपको परेशानी महसूस हो तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखा देना चाहिए, वरना आप बड़ी परेशानी में फंस सकते हो।
और बीमारी बढ़ सकती है। और जैसे ही महीना ख़त्म होता जाएगा वैसे ही धीरे धीरे आपकी सेहत में सुधार आता हुआ नज़र आएगा। धीरे धीरे आपकी तबीयत में सुधार आएगा। अगर पारिवारिक दृष्टि की बात करें कि तो ये माह के दरमियान आपको थोड़ा कष्ट सहन करना पड़ सकता है और थोड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। आपकी अशांति बढ़ सकती है क्योंकि घर में झगड़े हो सकते हैं, आपको कई परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। इसीलिए आपको सूझबूझ के साथ और शांति से काम लेना पड़ सकता है और सारी सिचुएशन को संभालना पड़ सकता है, वरना घर में झगड़े बढ़ सकते हैं और परिस्थिति गंभीर भी हो सकती है। इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ सकता है और इसी वजह से आपको थोड़ा मेंटल स्ट्रेस भी महसूस हो सकता है। और इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि सब कुछ अच्छे से चले और घर में किसी का झगड़ा ना हो और आपका भी घर में किसी से झगड़ा ना हो। इसीलिए आपको अपने वाणी और गुस्से पर संयम रखना है और सबको मिल मिलकर साथ में लेकर चलना है। इसी से मिलने वाले अच्छे फलों को पाने के लिए और बुरे फलों को कम करने के लिए आपको मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करना है और आपको बंदरों को केला खिलाना है, जिससे आपकी समस्या दूर होगी और आपके सारे विघ्न दूर होंगे। और साथ ही में आपको इस माह दरमियान भगवान गणेश जी की पूजा करनी है, जिससे भगवान गणेश जी आपके सारे दुख हर लेंगे और आपके विघ्न दूर होंगे।